Demo of Air Purifier Model No. 6032 जैसा हमने आपको इंसलेशन के टाइम पर बताया था आपने इसके सारे फिल्टर्स पहले लगाने हैं उनकी पॉलेफीन हटा देनी है और सबसे पहले हैपा फिल्टर फिक्स करना है उसके बाद में आपने कार्बन फिल्टर लगाना है कार्बन फिल्टर के ऊपर आपने कोल्ड कैटलिस्ट फिल्टर लगाना है और टॉपपड आपने मैश फिल्टर लगाना है उसके बाद आप में बॉड़ी को बन करने हैं अब ये यूनिट आपकी रेडी है टू अपरेट उससे पहले हमारे को इसके अंदर air sensitivity adjust करनी है air sensitivity क्या है और क्यों हम करना चाहेंगे ये customer के उपर depend करता है कि customer की conditions कैसी है अगर customer बिल्कुल healthy है और उनको कोई ऐसी problem नहीं सिर्फ अपनी सेहत के लिए उन्होंने ये लिया है अच्छी air के लिए तो आप इसको standard पर रखेंगे अगर उनको कोई problem होती है congestion हो जाता है बच्चे जल्दी बिमार में जाते हैं तो उसके लिए sensitive पर fix करेंगे और अगर उनके घर में कोई asthma से अस्त्मा का patient है तो हम इसको extra sensitive पर करेंगे अब extra sensitive को set करने के लिए क्या करेंगे उससे ये आपकी unit आपके सामने है इसके अंदर आपका पैनल है जो की टॉप पर है इस पैनल में ये sign जो सा है on off है इसको आप प्रेस करते हैं तो on off होता है टॉप पर auto लिखा है auto का मतलब है auto mode this is button for air quality sensitivity adjust करने के लिए नीचे silent mode लिख रहा है और इधर fan की speeds है जो manual आप adjust कर सकते हैं यहां पर first speed है second speed है third speed है आप देखेंगे third and fourth लिखा हुआ है जब हम इसको first एक पर press करेंगे तो first speed second पर press करेंगे second speed 3rd पर प्रेस करेंगे third speed और फिर fourth पर प्रेस करेंगे तो इसकी 4th speed आ जाएगी अब उसके आगे replacement filter है अगर इसकी light जल जाती है जब तो इसका मतलब filter चोक हो गया है आपको filter बदलने का time आ गया है अब हम सबसे पहले sensitive sensitivity इसकी adjust करेंगे अब customer को तीन तरहती जैसे हमने आपको बताया sensitivity है इसके इंदर mode है one is a standard दूसरी sensitive है और तीसरी extra sensitive है आप देखें यहां पर तीन wing बने हुए है तीन waves बनी हुए है यहां पर यह second wave नंबर पर दो waves बनी हुए है और first wave पर single wave बनी हुए है जो तीन waves है इसका sign का मतलब है यह standard है दो का मतलब है sensitive है और एक का मतलब है extra sensitive होगते है अब इसको adjust करने के लिए आपने अभी plug-in नहीं करना है सबसे पहले आप mode button को press करके रखने है mode button को press करने के बाद आप plug-in करते है और unit को on करते ही आप देखें इसके उपर अब यह दिखा रहा है आप दी इसको छोड़ देना है और speed के button को दबाना है first मतलब यह extra sensitive पर आ गया है second sensitive है और third जोंसा है standard है अब हमारे को customer बताता है कि मैं automatic हूँ तो हमने first page को adjust कर दिया और on-off switch को off कर दें जैसे ही आप दबाते है unit बंद हो गई unit बंद होने का मतलब है अब जब भी unit चलेगी तो automatically इसके अंदर lights आएंगी अब जोंसी lights आएंगी इसके इंदर वो आपको air quality बताएंगी air quality जोंसी है पहली light जोंसी है वो red color की आती है अगर red color है इसका मतलब pollution बहुत जादा है जो की dangerous level पे है second purple light आएगी purple light का मतलब है कि आपकी एक moderate level के उपर air का pollution है और third light जोंसी आएगी that will be green light green light का मतलब की air अच्छी quality हो गई है but still need more cleaning over there और जब इसमें blue light आजएगी तो इसका मतलब air बिलकुल quality जोंसी है बहुत अच्छी हो गई है और वो आपको healthy feel करेगी उसी के हिसाब से जब आपने auto mode के उपर इसको press किया हुआ है और जैसे जैसे इसकी air की quality improve होती जाएगी इसकी speed भी automatically change होती चली जाएगी अगर quality बहुत ज़्यादा खराब है तो ये आपको बिलकुल high speed पे fan को move करेगी चलाएगी और अगर उसकी purple के उपर आगेगी है तो इसको थोड़ी speed कम कर देगा green पे आजाएगा तो और कम कर देगा और जैसे ही blue पे आएगा तो speed बहुत हलकी हो जाएगी इसकी और इसकी अंदर silent mode है अगर आपको manually जैसे sound नहीं चाहिए है कम चाहिए है cleaning ठीक है तो आप manually इसकी silent start हो गया और automatically यह auto mode के उपर आ जाएगा यह factory सेटिट है auto mode अब आप देखें कि यह speed जूंची है इसमें second ले रखी है और light देखें green light आ रही है अभी यह air quality को sensor जूंसा है उदर sensor दिखाया था तो उससे यह quality को check करके यह change करता चला जाएगा और इधर आपका यह replacement filter है जब यह filter हो जाएगा फिल हो जाएगे चोक हो जाएगे तो यह आपको बता देगा light इसके अंदर चल जाएगी और यह on हो जेगा इसका मतलब है आप इसके filter change करते है अब इसके साथ आपको complaint आती है complaint आती है कि यह pollution हमारे यहां पे इतना नहीं है पर यह lights अलग करांगे दिखा रहा है और speed भी जा रहा है यह कम है इस तरीके से यह malfunctioning कर रहा है यह malfunctioning क्यों कर रहा है basically इसके अंदर चैसे मैंने आपको बताया कि sensor लगे हूं है जिस sensor से यह light को चेक करता है अब यह sensor जो सा है आप plug निकाल देंगे यूनिट को side में करेंगे यह यहां पर sensor का cover लगा हुआ है आपने इसको gently बड़े अराम से अपनी तरफ करके इस cover को निकाल लेना है कवर को निकालने के बाद आप यहां पर देखें तो आपको यह hole नजर आ रहा है इस hole के अंदर sensor लगा हुआ है अब इस sensor को ना तो आप किसी sharp चीज के साथ करेंगे सिर्फ और सिर्फ आपने earbud ले लिए हैं जिसके दोना तरफ cotton लगा हुआता है एक तरफ आप cotton को पानी में गीला करें और हलके से sensor के उपर gently clean कर दें गीला करके साफ कर दें और थोड़ी देर के बाद परली तरफ दूसरी dry cotton लें और dry cotton से उसको साफ कर दें अब आप देखेंगे कि यह सही काम करने लगे हैं आपने इसको cover लेना है कवर को fix कर दें यूनिट को on कर दें यूनिट आपकी auto mode पर है सेंसिटिविटी इसकी एक्स्रा सेंस्टिविटी हमने जिस्विए पर भी सेट किया हुआ है उसके उपर आजेगा यह आप आपको आपके नो यूनिट इस अपरेशनल अगे